तो कैसे हैं आपको गुमिदी दोस्तों आप सब बहुत अच्छे सौंगे स्वागत है आपका इन बहुत ही खास और इपॉर्टन वीडियो में खासतर पर बीएट की उन अभ्यारदियों के लिए जोनोंने सीटेट दिया था और जिनका सीटेट क्लियर हुआ या फिर जो सीट सीटेट देना चाहते हैं जोस्तों शुझ दिन पहले यह सीटेट को सूछना दिया था कि वह सीटेट प्रामरी का माखशीट यार belong फ Ann supported ना करे रिजल्ट तो रिलीज हो चुका है लेकिन प्रमाण पत्रलीन न करे इसी हाई कोट तरफ से सूचना दि कई ती लेकिन एक notice जारी किया है तो आईए उस notice को देखते हैं और जाते हैं कि seated क्या करना चाहता है कि क्या seated primary वालों को वो अपना mark sheet release करेगा या नहीं करेगा तो आईए देखते हैं और चलते हैं सीधे सबसे पहले हम seated की official website पे क्योंकि इधर उदर की खबरे थोड़ी गलत भी हो सकती हैं तो हम सीधा इसको चेक करते हैं seated की official website पे जो की है seated.nic.in पे तो आईए हम सीधे वहाँ चलते हैं और चेक करते हैं क्या है बुरा मामला किया है public notice on the result of seated दिसमबर 2022 तो चीधम दिसमबर 2022 के रिजर्ट पे seated ने क्या public notice जारी करा है आईए हम इसको डाउनलोड करते हैं और पढ़ने की कोशिद करते हैं और seated को जानने की कोशिद करते हैं कि सीधे इस मामले में क्या करने जा रहा है तो अभी यह वीडियो डाउनलोड हो रहा है पीडियाफ रजासा कि आप देख सकते सब कुछ लाइफ किया रहा है यहां पे आपके सामने तो सीधे का public नोटिफिकेशन डाउनलोड हो चुका है जो कि सीधे ने रिलीज किया था 10-4-2023 को यानि कि 10 अपरेल को यह सीधे ने नोटिफिकेशन रिलीज किया है पब्लिक नोटिफिकेशन रिजल्ट अफ सीधे दिसमबर 2022 अब आगे इस ज़रा सीधे की इस नोटिफिकेशन को पढ़ने की कोसिस करते हैं तो दोस्तों डाउनलोड हो चुका है सीधे का नोटिफिकेशन आप देख लेते हैं कि पहले पूरा एक बड़ नज़र डाल लेत कने हैं कि तरह पर्नों का नोटिस है दो पन्नों का नोटिस है उपर इंगलीस में दिया है नीचे हिंदी में धिया है तो हम हिं पढ़ लेते हैं कि सीधे क्या केना क्या है तो केंद्रिय मात्यमिक सिक्षा बोर्ड यानि कि सीटेट द्वारा अठाइस दिसंबर तो हजार बाइस से साथ फर्वरी दो हजार देश के दोरान ऑनलाइन सीटेट यानि कंप्यूटर बेस टेस्ट मोड में आयोजित केंद्रित सिचक पातरता परिछा के सोलहवे संस्क्रण का परिमार परिडाम घोसित कर दिया गया है मतलब सीटेट यहां तक यह कह रहा है कि 28 दिसंबर से 7 फर्वरी तक जो सीटेट का पेपर चल रहा था वो 17 सीट संस्क्रण था उसका रिजल्ट घोसित कर दिया गया है जी बिल्कुल हम सब जाते हैं हमने अपना मार्क शीट भी देखा है सौरी हमने अपना रिजल्ट जाते हैं कि और सीट यानि की वेबसाइट पर उपलब्द है जियां बिल्कुल आपका रिजल्ट उपलब्द है हम इस बात से इर्तफाक रखते हैं आगे सीट कहना चाहता है कि उम्मीदवारों की माकशीट और योगिता प्रमाणपत्र जल्द ही डीजी लॉकर पर अपड कि मैं घलत पड़ रहाँ कि उम्मीदवारों के माकशीट और योगिता प्रमाणपत्र जल्द ही डीजी लॉकर में अपलोड कर दिये जाएंगे उम्मीदवार सीट डिसंबर दुजार आइस के अपने आउनलाइन अवेदनपत्र में उनके द्वारा प्रदान किये गए मु और योगिता प्रमारपत्र डाउनलोड कर सकते हैं अब यहां पे दोस्तों बहुत ही सर्प्राइजिंग बात है कि रिसेंटली हाइट कोट के ओर्डर आने के बाद भी अच्छे यहां पे देखिए पूरा यहां पे जो नोटीस था वो खताम हो चुका है अब मामला यहिए दोस्तों यहां पे सबजने बात की है कि रिसेंटली हाइट के टिपडी के बाद भी उस मामले को CTD ने बिल्कुल विजिक्र नहीं किया थोडा भी मैंचनने कि क्या CTD प्राइमरी का रिलीस करेगा कि नहीं करेगा आगे सीटेट ने लिखा किया है सरह एक नजर इस पर डाल लेते हैं यह सीटेट का कहना क्या है सीटेट डिसमबर 2022 का विवरण इस प्रकार है पेपर वन को यहां पे बताया किया है कि टोटल 17,004,000 बच्चों ने गिया था 17,004,282 बच्चों ने फॉर्म भरा था जिसमें 14, 14,002,969 बच्चों ने फॉर्म भरा था और 14,002,969 बच्चे अटेम्ट किये थे उपस्तित रहते हैं यानि की एक्जाम में अटेम्ट किये थे जिसमें से 5,89,000 बच्चे यहां पे उत्त्रिड हुएं पास हुएं यह किसकी बात की जारी है यह सीटेट अपने अधिकारिक वेबसाइट पर बता रहा है यह सीटेट बता रहा है केवल पेपर वन के बारे में ठीके पेपर वन के बारे में बता रहा है कि इस साल 5,89,844 बच्चे क्वालिफाइड हुएं ठीक उसी पिकार पेपर 2 की बात कर रहा है कि 15,00,000 आवेदन हुआ था 15,49,464 जिसमें 12,006,000 बच्चे अटैंप्ट किये थे उपस्तित रहते जिसमें से 3,00,67,025 बच्चे क्वालिफाइड किये हैं यहां पर कर रहे रेशियो की बात करें तो सेकेंड पेपर में रेशियो आप आप खुद दे सकते हैं कि सेकेंड पेपर में रेशियो थोड़ा सा कम रहा है 12,00,000 की उत्रिड होना ये थोड़ा बहुत तचीनता कभीस है विद्यार्थियों के लिए टीक है तो जो बच्चे कर नहीं उत्रिड कर पाए हैं वो भी घवराई नहीं कि महनत करें क्योंकि तीन लाख शेतरलाद के आंकड़ा कम नहीं होता है और मैं आसा करता हूं कि वो तवाम बच बच्चे इनिक अंद्रगत आते हैं तो सीटेट ने ये विवरर दिया है कि कितने बच्चे क्वालिफाई हुएं उम्मिद्वारों को सलाह दी जाती है कि सीटेट की सीटेट और सीब्यसी वेबसाइट पर लॉग इन करके अपना परिडाम देखें तो परिडाम तो कि में पढ़ा ठीके बागी कुछ नहीं आ नहीं तो आप देख सकते हैं अब इस पूरे वीडियो का और इस पूरे नोटिफिकेशन का मैं विबरल और समराई बता दूँ तो देखो बहुत अच्छी बात यह है कि सीटेट ने हाई कोट के फैसले को बिल्कुन यहां पर में अब आपको समझ में आ जाएगा तेकि मेरी संभावना यह है मेरी सोच और समझ यह कहती है कि सीटेट हंड्रेट परशें तो नहीं कह सकते मगर मेरी समय से यह लगता है कि सीटेट डेफिनेटली प्राइमरी का माक्षित रिलीज करेगा अब आप कोगे कि हाई कोट के रोग अब अब यह अगली जो लाइन उस लाइन के आधार पर मैं कह रहा हूं कि हो सकता है कि प्राइमरी वादों को डेफिलिटली उनका माक्षित रिलीज किया जाएगा उनका पतरता परिडाम है वह यहां पर उनके सीटेट डेजी तो अपर अप्रोड प्राइव अपर अपर इक यहां परिडाम जा रही किया जाता है तो मतलब संभावनाय भी oder यजिए करना जाहते हैं जारी करते हैं डाहि कि यही बात कहा जा रहा है विशेस अनुमतियांकर याजिका के आधेश के अधीन होगा मतलब समझ महारी बाat अगर सीटेट है तो फूपरीम हिता है उसके अधिन होगा तो बात सही है ठीक है सीट कहता है रिलीस कर देते हैं तो ठीक है सीट कहेग--" कह जैसे ही कोई दीड़े लिया जाएगा जैसे संबन दितक शुचना खबर आते हम आपको डैफिनेटली बताया जाएगा। तो, उसके लिए आपको क्या करना हैं यहां उसके लिए systeml सी बाते हैं। सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़े रहे। आपको क्या लगता है कि आपका श व्यार्श जल दिच रहीं यहां रोब इसे लगता है आपको कि यहां पर विल्य। पक्ष में फैसला जाएगा आगर आप B8 के आवद्यारती है तो डेफिनेटली आप B8 के पक्ष में सोच रहे होंगे और मैं भी आसा करता हूं कि वो B8 के फैसला जाए और सीटेट प्राइमरी का जो क्वालिफाइं सर्टिफिकेट है वो प्राइमरी B8 वालों को भी दीजी पर अप्लोड की है दोस्तों इस वीडियो में फिलाल इतना ही बागी आ प्राइव ठीया और अब उपकर отд pursuit Woah आप उतकर में कमेंट में जैनकारिक कैसी कमेंट में भीक करें आफशनत खुड़ में पसंद आई ये वीडियो नाइए क्रदेफिके नहीं चैनल से साब्स्क्र